मश्यूर फिल्म प्रोडेक्शन हाउस आरे मुवीज द्वारा तैयार की गई फिल्म जूले लाल बेड़पार का पोस्टर विमोचन किया गया पोस्टर विमोचन के दुरान फिल्म का एक बड़ा डिस्ट्रिबूटर कट का अब लोकन लोगों को भी कराया गया कल शुकरवार को फिल्म को आरे मुवीज के ओफिशियल यूटूब चैनल पर रिलीस किया जाएगा एमजी रोड इस्थित शुबास पार के स्थित इंडियन कलब में फिल्म जूले लाल बेड़पार का पोस्टर विमोचन करिकरम किया गया करिकरम का शुबारम फिल्म पर्डियूसर रंजीत सामा वे इंडियन कलब के सचीव सुधीर बोजवानी ने से युक्तरूप से दीप पर जुलन कर पोस्टर का विमोचन किया इंडियन गलब के सच्चिव सुधीर बोजवानी ने कहा कि इस परकार की धार्मिक फिल्मों से युवाव को नई प्रेना और समाज को नई दिशा मिलती है समाज के लोग अपने देवतुलिय अवतारों के बारे में विश्तार से जानते हैं और फिल्म पर्डियूसर रंजीत सामा ने कहा कि आगरे मुवीज के बैनर तले अब तक 20 फिल्मों का निर्मान किया जा चुका है फिल्म उद्योक में शहर और आसपास के जन्बतों में रहने वाले लोगों को बड़ी संख्या में रोजगार भी मिलता है सूरज तिवारी ने बताया कि फिल्म को शुरवार को शाम 3 बजे दर्शकों के लिए यूटूब पर फिल्म पहले से दर्शकों के लिए सूची बड़ है पोश्टर विमोचन के दोरान इस फिल्म का एक लोगकट अबलोकन भी कराया गया ये फिल्म परिवार के लोगों के साथ बैट कर देखी जा सकती है। अगरत से ब्यूर रिपोर्ट प्राइमिटी निउस। अगरत की फिल्म आप लोगों के सामने मीडिया कर्मियों के सामने दिखाई जा रही है। और इसकी इंटायर शूटिंग मैंने आगरा में की है। लोकेशन्स में शिरी किसन गउशाला जो शागज में है उसमें की है। एक हमारे मित्र हैं बाबा कार्मेंट के बासु जी उनके घर पे की है। और भी डिफरेंट लोकेशन्स हैं। यह एक घंटे की फिल्म है। इस फिल्म में चरित्रवनेता रजा मुराज जी निटका शर्मा और आगरा के बहुत चर्चित कलाकार। अनिल जैन जी। उमा शंकर मिश्रा जी। और जगत शर्मा जी। समीर सिंगल जी। रंजीव कोचर जी। और जो समाज के बहुत ही प्रतिश्चित लोग हैं। जो स्टेंटरल पंचाय सिंग्जी समाज के जीवतरम करीगा जी हैं। उन्होंने भी अबने किया हैं। यह कहाणी है कि गईया माता की सेवा करनी चाहिए वह बेस स्टोरी है। कि गईया माता की बेस स्टोरी को लेकर कि गाय का हमारे जीवन पे कितना परवाव है ये बेस स्टोरी है